दर्शकों नमस्कार, Mission India TV में मैं विजय तायडे आपका स्वागत करता हूं। जैसे कि आप जानते हैं कि हम लोकशाही में अपना जीवन जी रहे हैं और लोकशाही देश की सबसे बड़ी ताकत है, मगर लोकशाही में दो विभाजन हुए, एक EVM और दूसरा बैलेट पेपर के ऊपर वोटिंग होना चाहिए, ऐसी लोगों की राय है। हमारे साथ एक विचारवंत मौजूद है डॉक्टर सिद्धार्थ कांबळे, एडवोकेट डॉक्टर सिध्दार्थ कांबळे, जिनका इसके ऊपर बहुत गहन अध्ययन किया उन्होंने। आइए सीधे जानते हैं EVM के ऊपर उनके साथ चर्चा करते हैं। सर, Mission India TV में आपका स्वागत है। क्या बताओ बताओगे EVM के ऊपर बहुत ही गर्म मुद्दा चल रहा है, जनता नहीं चाहती कि EVM के ऊपर इलेक्शन होना चाहिए, क्या बताओगे आप?
नमस्ते। EVM का मुद्दा एक बड़ा ज्वलंत मुद्दा है। पूरे देश में सभी लोग ये समझते हैं कि EVM में कुछ तो भी आ, कुछ मैनिपुलेशन हो सकता है और ये मैनिपुलेशन के ऊपर में जो रियल कैंडिडेट्स है वो चुन के नहीं आते। ये पूरा का पूरा मैटर जब सुप्रीम कोर्ट में गया और सुप्रीम कोर्ट ने उनको पूछा कि भाई आप ये प्रूव करो कि इस तरीका से EVM में किस तरीका से टैंपरिंग होता है। अनफॉर्चुनेटली कोई भी आगे नहीं आया और सुप्रीम कोर्ट ने इसके ऊपर में जस्टिस गोगोई के इसमें अध्यक्षता में ये जब जजमेंट हुआ तब उन्होंने कहा कि भाई जब कोई भी प्रूव नहीं कर सकते तो EVM is suppose to be a concrete and it is a tamper proof free tamper proof. तो जब हम लोग कोई भी टैम्पर नहीं कर सकते, ये बात हो गई है, उसके ऊपर में जिस तरीका से आर्ग्यूमेंट होने चाहिए थे, जिस तरीका से डिस्कशन होने चाहिए थे, वो नहीं हुए अनफॉर्चुनेटली, और उसके बाद में कोई रिव्यू पिटीशन भी नहीं हुआ। लेकिन पूरे देश में जिस तरीका से चर्चा चल रही है और बहुत जगह ये भी पाया गया कि EVM में बहुत सारी धांधली दिख रही है, कई जगह ऑपरेट नहीं हो रहा, this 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 so many issues are going on. तो इसके ऊपर में एक सिंपल है, इलेक्शन कमीशन एक्ट 1960 का ये क्या कहता है कि आपको जितने भी कैंडिडेट इलेक्शन के लिए तैयार हो गए और एप्लीकेशंस करेंगे बैलेट, तो एप्लीकेशन जब करेंगे तो उनको क्रोनोलॉजिकल ऑर्डर से लगना चाहिए, लगाना चाहिए। जैसे उनके नाम है तो एक नाम अ ए बी सी डी होगा तो ए बी सी डी से नाम लगेंगे या उसके सरनेम के हिसाब से लगेंगे, और एक ही नाम के लोग हो गए तो उसके गांव का आइडेंटिफिकेशन होगा। इस तरीका से सेक्शन 32 में ये इलेक्शन कमीशन एक्ट के अंतर्गत में ऑलरेडी नमूद है। इसके बाद में 2014 में उसको अमेंडमेंट किया गया और अमेंडमेंट में भी ये लिखा गया कि कुछ नेशनल पार्टीज जो है उसको भी हम लोग सीक्वेंस वाइज इसको कर सकते हैं।
अभी यहाँ दो इशू बनते हैं, एक तो नेशनल पार्टीज का ये किए और इंडिविजुअल कैंडिडेट और पार्टी कैंडिडेट, इसमें डिस्क्रिमिनेशन हो रहा है। जब डिस्क्रिमिनेशन होता है तो हमारे कॉन्स्टिट्यूशन अलाउ नहीं करता, तो नेचुरली हमारा जो अमेंडमेंट है उसको किसी ने चैलेंज करना चाहिए था सुप्रीम कोर्ट में आर्टिकल 32 में, वो नहीं किया गया। और नहीं करने की वजह से क्या हुआ कि आज भी प्रोसीजर ऐसे ही उल्टी सिल्टी चल रही है। नागपुर की बात है, नागपुर में हमने जब देखा कि साउथ में जो कैंडिडेट खड़े थे किसी भी हालत में नंबर 2 के ऊपर में बीजेपी नहीं आनी चाहिए थी या कांग्रेस एक नंबर पे आ नहीं सकती, क्योंकि state Maharashtra government, Maharashtra state का नंबर 1 बीजेपी पार्टी थी, तो बीजेपी नंबर 1 पे आनी चाहिए थी, तो नहीं आया। सेकंड पे भी, सेकंड पे बीजेपी थी। ये सीक्वेंस ऑल ओवर महाराष्ट्र है। इसका मतलब क्या हुआ कि जो इंडिविजुअल कैंडिडेट थे, जो इंडिपेंडेंट कैंडिडेट थे, उनको कोई सीक्वेंस में नहीं रखा गया, उनके ऊपर में डिस्क्रिमिनेशन हुआ, वो एकदम से लास्ट चले गए। हर जगह पे ये पाया गया कि बीजेपी ये सेकंड नंबर पे है। यदि ये EVM का यदि टैंपरिंग भी करना चाहिए तो इट्स वेरी इजी, क्योंकि किसी को भी एक जगह फार्मूलेशन होगा। यदि हम लोग अल्फाबेटिकली नाम से करते हैं तो EVM को हैक करने के लिए इट्स वेरी डिफिकल्ट। कैसा करोगे? एक जगह पे एक कॉन्स्टिट्यूएंसी में वो 4 नंबर पे आएगा, एक पे 15 पे आएगा, एक पे 10 पे आएगा, एक पे 2 पे आएगा। So it is very difficult to tamper. तो जब इलेक्शन कमीशन एक्ट में ऑलरेडी 60 में प्रोविजन है तो ऐसे वक्त क्यों नहीं होना चाहिए? हम लोगों ने, मैंने इवन कमिश्नर ऑफ पुलिस को भी फोन किया, ये किया, ये लेटर लिखा कि भाई इसके ऊपर में आप देखो कि यदि जो भी ऑफिसर है जिसने ये, जिसकी ड्यूटी बनती थी कि वो सीक्वेंस वाइज करना था या, तो वो उसके लिए जिम्मेदार है, उसके ऊपर में एफआईआर होना चाहिए। परंतु यहाँ पे अनफॉर्चुनेटली कुछ हुआ नहीं। यदि जब ये मूवमेंट जो है हमारी इलेक्शन कमीशन एक्ट 1960 का आधार लेते हुए या 1914 में, अ, 2014 में जो अमेंडमेंट हुआ उसको भी हम लोग चैलेंज करते हैं, तो EVM चाहे कितना भी टैंपरिंग करे लेकिन ऑल ओवर इंडिया में इस तरीका से संभव नहीं है। तो मेरा दृष्टिकोण यह है कि EVM के ऊपर में हर जगह जन जागरूकता और सेकेंडली एग्जैक्टली क्या हो रहा है और पूरा इलेक्शन एक्ट क्या बोलता है और हमारा किस तरीका से उनको, अ, आंसर होना चाहिए और गवर्नमेंट मशीनरीज को हम किस तरीका से डायरेक्शन देना चाहिए, यदि ये पूरा हो जाता है तो मुझे लगता है कि EVM को you should welcome. Number 2 कि EVM का हर जगह पे तुमको बताते हैं कि कितना वोटिंग कैसे हुआ, आज इतना कितना हुआ, इसके कितने बने, यहाँ का क्या हुआ, पर्टिकुलर अलग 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 बूथ के ऊपर में। जब वो अलग अलग बूथ के ऊपर में मशीन कैलकुलेट कर सकती तो इमीडिएटली सेम मशीन ये भी कैलकुलेट कर सकती कि कांग्रेस को कितना आया, बीजेपी को कितना आ गया, इसको अपक्ष को कितना आ गया। यदि ये इंफॉर्मेशन सभी के पास में यदि अवेलेबल होती तो हमारे यहाँ इलेक्शन के डे में ओनली असेंबलिंग का काम बाकी है। तो ये दोनों भी यदि जब चीजें हमारे साथ में आ जाती तो EVM, EVM को चाहे लाख कोशिश कर ले, वो हैम्पर, वो टैंपरिंग हो ही नहीं सकता। तो इसके ऊपर में जिस तरीका से जना आंदोलन होना चाहिए वो नहीं हो रहा। सभी लोग चिल्लाते हैं कि EVM को हटा, अरे EVM को हटा, ऑलरेडी सुप्रीम कोर्ट ने क्लियर किया, एक तो रिव्यू पिटीशन फाइल करो या और उसके ऊपर में कोई अल्टरनेटिव करो। तो इस तरीका से हमारा जो विचार मंथन होना चाहिए वो नहीं हो रहा। और जितने भी लोग चिल्ला रहे वो सिर्फ एक पर्टिकुलर लेवल तक चिल्लाते, बाद में वो शांत रहते। वो शायद किस लिए चिल्लाते, क्या होते, उनके बारे में भी मुझे प्रश्न चिन्ह है कि वो एक्चुअली लोग।
मैं आपको रोकना चाहूँगा सर यहाँ पर कि जैसा आपने कहा था कि जन आंदोलन होना चाहिए, तो क्या स्वरूप होना चाहिए जन आंदोलन का, किस तरीके, किन लोगों ने ये आंदोलन करना चाहिए?
बहुत सही ये आंसर। जना आंदोलन का मतलब है हर जगह पे जहां जहां पे भी जिन जिन लोगों ने ये देखा उन लोगों ने एफआईआर करना चाहिए। एफआईआर किसके अगेंस्ट में? जो ऑफिसर के अगेंस्ट में, क्योंकि ये ड्यूटी किसकी है? वो जो पोलिंग ऑफिसर होता है, जो इले-, डिस्ट्रिक्ट इलेक्शन ऑफिसर होता है, उसकी ये जिम्मेदारी है कि उन्होंने वो प्रॉपरली ढंग से फॉलो करना या नहीं। ऐसे हजारों यदि जब एफआईआर हो जाते हैं महाराष्ट्र में या ऑल ओवर इंडिया में, तो कोई हिम्मत नहीं करेगा कि इलेक्शन का चीफ डिस्ट्रिक्ट इलेक्शन ऑफिसर के अगेंस्ट में हजारों कंप्लेंट हो जाए तो भाग जाएंगे और ये इलेक्शन का EVM का जो मुद्दा है ऑटोमेटिकली खत्म हो जाएगा। तो मेरी दरखास्त है कि जना आंदोलन इस तरीका से होना चाहिए। अभी जो इलेक्शन महाराष्ट्र में हुआ उस जगह पे भी तुम लोग हजारों पिटीशन फाइल कर सकते हैं, कंप्लेंट फाइल कर सकते हैं, पुलिस देखते रहेगी, उसकी इन्वेस्टिगेशन करेगी कि ये बराबर हुआ या नहीं, सीक्वेंस बराबर लगे या नहीं, और सीक्वेंस नहीं लगे तो उसको एफआईआर करो। एफआईआर हो गया है।
आपने कितने पिटीशन दाखिल किए हैं?
अ, मैंने कंप्लेंट की है, अजनी पुलिस स्टेशन में कंप्लेंट की है, अ, लेकिन अभी तक उसका कुछ हुआ नहीं। मैं देख रहा हूं कि एक, एक बार गवर्नमेंट स्टेबल हो जाए तो ये मूवमेंट मैं करने की मेरी इच्छा है। जितने भी
आ, आम जनता डरी हुई है नॉलेज नहीं होने के कारण, और कुछ लोग गुमराह भी करते हैं EVM अच्छा है, कुछ लोग कहते हैं कि बुरी है। तो आम जनता को आप, आपका डर जो है, आम जनता का डर निकालने के लिए आप क्या बताओ, क्या आह्वान करोगे?
यही आह्वान है कि ये जो इलेक्शन कमीशन एक्ट जो है उसके मुताबिक सभी ब्यूरोक्रेट ने अपना, अ, रवैया रखना चाहिए और उसके हिसाब से चलना चाहिए। और जो भी कोई उसके इलेक्शन के वो कमीशन को कोई वो एक्ट को वायलेट करता है तो उनके ऊपर में सीधा, अ, सिविल क्रिमिनल ऑफेंसेस रजिस्टर्ड होने चाहिए। जिस दिन ये हमारे देश में चालू हो जाएगा उस दिन ये हमारा जो डर है EVM का डर, वो ऑटोमेटिकली निकल जाएगा। और मुझे लगता है कि सभी लोग अपने फ्रीली, अ, उसको welcome करेंगे। और हर जगह पे इसके ऊपर में एक वर्कशॉप भी होना चाहिए कि how it is done, क्या है, किस तरीका से उसका होता है, टैंपरिंग कैसे होते हैं। यदि इंटरनेट से टैंपरिंग होता होगा या कोई चिपसेट से टैंपरिंग होता होगा, लेकिन कितनी जगह, क्योंकि मशीनें तो ऑल ओवर इंडिया में चलती है, तो एक जगह पे कोई मशीन चलेगा, एक दूसरी जगह चलेगा, लेकिन जो सीक्वेंस मॉनिटरिंग करने का जो सिस्टम है वो वहां पे वो काम नहीं करेगा। और जहां काम नहीं करेगा तो EVM भी काम नहीं करेगा, EVM काम नहीं करा तो ऑटोमेटिकली बैलेट पेपर रहे और ये रहे। और, और यदि उसी वक्त हर बूथ का कितना कितना इलेक्शन हो गया वो यदि जब तुम लोगों की डिमांड होती है तो शायद हो सकता है सुप्रीम कोर्ट भी बोलेगा कि दूसरी बटन दबाने से आपको EVM का बटन दबाने से कांग्रेस को कितनी मिली, बीजेपी को कितने मिलेगी, तो सबके पास में इंफॉर्मेशन फ़र्स्ट हैंड रहेगी, सिर्फ़ उनको असेंबली करना है। तो इस तरीका से होगा तो ट्रांसपेरेंसी बढ़ेगी। और हमारा उद्देश्य क्या है? ट्रांसपेरेंसी होने चाहिए, डेमोक्रेसी को किसी भी प्रकार से टैंपरिंग नहीं करना चाहिए। जो आज लोगों के बीच में जो डर है वो ऑटोमेटिकली निकल जाएगा। यही बड़ा सिंपल इशू है, इसके ऊपर मैं बहुत बड़ी बड़ी बातें करने की भी कोई ज़रूरत नहीं है। सिर्फ हमारा थोड़ा सा सोच और उसके ऊपर का थोड़ा मंथन है वो थोड़ा सा सही ढंग से हो जाए तो ये EVM का इशू मेरे दृष्टिकोण से बहुत बड़ा इशू नहीं रहेगा।
हमारी सोच और उसके ऊपर मंथन होना चाहिए, ऐसा डॉक्टर एडवोकेट सिद्धार्थ कांबळे जी का कहना है। और उन्होंने EVM के ऊपर काफ़ी अच्छा ज्ञान हमें दिया है। ऐसे कुछ विचारवंतों से हम मिलते रहेंगे। तब तक आप देखते रहिए Mission India TV.